पुरानी दिल्ली की तंग गलियों से आप गुजरोगे तो आपको मिलेंगी पहुत सारी खुष्फुऊ है वो ऐसी खुष्पुऊ है जो आज की नहीं बहुत पुरानी है और वहाँ पे बस्ती है हिंदुस्तान की हिस्ट्री हिस्ट्री रिच खानों की, मुगली कुजीन की तो मुगली जो कुजीन है वो अपने आप में बहुत ही ज़्यादा कॉंपलिक्स है क्या खुश्पुदार है, आरोमाज है तो जो कि आजकल पूरे हिंदुस्तान में क्या पूरे वर्ल्ड में बहुत जादा पॉपलर है तो आज मैं भी बनाने वाला हूँ अपने किचन में जिसका नाम है पुरानी दिल्ली स्टाइल मुगलाई मतनी तो यह रेसिपी मैं बनाऊँगा जरा ध्यान से देखना आसान है मगर मसालों का ही खेल है सारा तो वह थोड़ा सा ध्यान से देखना क्यूंकि मैं आपसे पूछूँगा रेसिपी के दौरान एक सवाल और अगर उस सवाल का आपने दिया सही जवाब कमेंट करके तो लकी विनस को मिल सकता है टाटा संपन की तरफ से एक्साइटिंग गिफ्ट हैंपर तो जरा ध्यान से देखो और शुरू करते हैं तो सबसे पहले मैं गैस जला लेता हूँ और नमली जो खाना है मुगलाई वो बनता है देसी घी के अंदर बट मैं यहाँ पर आधा तेल और आधा गी उस करूंगा तो यहां पर गया ज़रा सा तेल और देशी घी तो तेल को और घी को में हलका सा गर्म होने देता हूँ, फिर इसके अंदर जाएंगे खड़े मसालों, तो खड़े मसालों में सबसे पहले तेज पत्ता, उसके साथ साथ कुछ काली मिर्च के दाने, लॉंग, और छोटी लाइची, और उसके साथ साथ दाल चीनी, ये गया, मसालों को हलका सा तड़कने देते हैं, फिर इसके अंदर में डालूंगा ये है अनियन की प्यूरे, यानि की प्यास, और इसके अंदर प्यास जो है वो दो फॉम में जाएगी, एक तो ये जो प्यास है अनियन की प्यूरे है ये, और दूसरा जाएगा ब्राउन अनियन का यानि कि प्यास को इस तरीके से सुनेहरा ब्राउन किया, फिर उसके बाद जरा सा पानी डालके उसे पीज लिया है, वो कुछ इस तरह की हो जाएगी, तो यह दोनों तरीके से प्यास जाएगा, तो यह इस ब्लटर हो गए है, अब इसके अंदर में डालूंगा यह अनियन की प्यूरे, और प्यास को मुझे अच्छे से भूनना है तब तक जब तक के लाइट गोल्डन कलर का ब्राउन कलर का नहीं हो जाता, तो इसे लगेंगे तीन से लेके पांच मिनट, तो प्यास हलका हलका ब्राउन होना शुरू हो चुका है, अब इसके अंदर में डालूंगा अधरक लसन का टेस्ट, और इसे भी में प्यास के साथ ही जरा सब भून लूँगा ताकि इसके कच्छे पन की जो स्मेल है वो दूर हो जाए, तो नेक्स इसके अंदर जाएगा मतन, तो मतन जो है वो वो विद बोन का यूज करेंगे हम यहां पर, तो यह डाला मतन और इसक और उसके साथ साथ रेड चिली पाउडर, और लाल मिर्च का पाउडर डालने के साथ साथ इसके अंदर में डालूँगा सूखी हुई लाल मिर्चे भी, तोड के डाल देता हूं मैं, और इसके साथ साथ थोड़ी सी जावित्री, अब मतन की होगी अच्छे से भुनाई, कम से कम तीन से लेके पांच मिनट के लिए, और फ्लेम जो है हम हाई पर ही रखेंगे, तो मतन जो है उसकी भुनाई हो चुकी है, तीन से लेके पांच मिनट के लिए, नेक्स इसके अंदर में डालूँगा दही, और दही के साथ था, जो मैंने आपको बताया था, ब्राउन उ अब डालेंगे काजू का पेस्ट, और इन सारी चीजों को अच्छे से मुझे मिक्स करना है, और इसे पांच मिनट के लिए मैं कुक करूंगा, ताकि जो सारे मसाले है, वो दही के साथ, ब्राउन उनियन का जो पेस्ट डाला है, मतन के साथ, अच्छे से वो जस्पो जाएं फिर इसके अंदर हम डालेंगे पानी और बस पकने के लिए छोड़ देंगे, तो नेक्स्ट, अब मुगलई खानों के अंदर एक कम्पलेक्सिटी होती है, मसालों की, फ्लेवर्स की, तो दुनिया जहान के मसाले एकठे करके हम डालें, वो नहीं करने वाले, तो कि घर पे क मैं यूज़ करूंगा यहां पर मीट मसाला, और इस मीट मसाले की खास बात यह है, केक तो बनाया गया है, खुझ मास्टर शेफ संजीव कपूर द्वारा, और दूसरी यह, कि जिस तकनीक से से बनाया गया है, इसके अंदर सारे नाच्रल ओयल से हो बरकरा रखे गया है, त next, इसके अंदर पानी में अटकार देता हूँ, जितनी आपको करी चाहिए, क्योंकि इसके अंदर तरी लोतिया वो अच्一下 होतीय है, क्योंकि इसे अंदर पानी नाखी भाएप करें अपिर खाये चाहिए, अर मतन को भी पकने में व्क लगता है कम से कम आदा घंटा तो जाता हूँ बस अब इसे करते हैं हम कवर और इसे कवर करके कम से कम आदे घंटी के लिए तब तक जब तक मटन जो है वो अच्छे से गल नहीं जाता तब तक मुझे इसे कुप करना है तो मैं आपको दिखाँ उसकी शकल, तो उपर मटन के पूरा ही आप देख सकते हो रोगन आ गया है, और ये घी जो है उपर तैर रहा है, मटन भी बहुत बहुत बैतरीन गड़ा है, तो इस अल्मोस दन, एक फाइनल टच करेंगे हम, फाइनल टच है यहां पर पुरानी दिल् बनाया दाता, तो इस खुश्वु गई इसके अंदर, एंड में, जरा सा, बहुत जादा नहीं, और गैस फॉरन की बंद, और इसे मिक्स किया, क्यूंकि केवडा डाला है, तो इसकी जो अरोमा है उसको अच्छे से मटन में अब्सॉब करने के लिए, मैं एक काम करूंगा, इसे मैं कवर करके बस पांच मिनिट के लिए यूही छोड़ दूगा और फिर इसकी प्लेटिंग करेंगे, तो जब तक इसके अंदर जो केवडे की अरोमा है वो अब्सॉर्ब होती है, मैं पूछता हूँ आप से आज का सवाल, सवाल यह है कि मैंने ये डिश बनाने के लि से एक्साइटिंग गिफ्ट हैंपा, और इसे गानिश कर देंगे, थोड़े से यहां पे तली हुई प्यास से, और इसके साथ साथ कुछ चॉप किया हुआ हरा धनिया, और यह जो हमारा पुरानी दिल्ली स्टाइल, जो मुगली मतन है, जोरदार यह बनकर बिलकुल तयार ह वही खुश्बू, वही इसकी रंगत आई है, वही इसकी कंसिस्टेंसी आई है, थिकमेंस आई है, उसक्या चाहिए, गर्मा गरम कोई अफगानी रोटी है, खमीरी रोटी चाहिए, इसके अंदर डिप करेंगे, ताकि इसकी जो सारी करी की गुड़नेस है, वह एब्सॉब कर ले और फिर गर्मा गरम हम परोसेंगे और खाएंगे, आप भी खा सकते हो, यह रेसिपी ट्राइ कीजिए घर पे, मेरे साथ फीडबेक शेयर करें, कमेंट करें, और अगर आपको मेरी वीडियो बाकई में अच्छी लगती हैं, तो लाइक करें और शेयर भी करें, उसके करेंगे